बिल्कुल इसी तरह हम क्रय वापसी बही का भी निर्माण करते हैं। प्रारूप बिल्कुल वही होता है जैसे कि क्रय बही और विक्रय बही का रहा। और खरीदा गया माल जो भी हम वापस करते हैं उसकी पूरी की पूरी प्रविष्टि हम क्रय बही के अंतर्गत करते हैं। यहाँ पर जो एक महत्वपूर्ण बात है ध्यान रखने योग्य, वो हमने जैसे कि हमने पहले भी जाना था कि कारण हमको जरूर लिखना है कि किस कारण से वो माल हमने वापस किया। तो अगर हम इसको, इसके बारे में अगर एक उदाहरण देखें तो हम देखते हैं कि जैसे मान लीजिए मोहन को माल वापस किया एक हज़ार रुपये का, कारण नमूने के अनुसार ना होना, तो यहाँ पर हम इसकी प्रविष्टि करेंगे कि मोहन को माल वापस किया, एक हज़ार को हम डायरेक्ट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे क्योंकि डिस्काउंट वगैरह नहीं है यहाँ पर। नीचे हम ब्रैकेट में लिखेंगे नमूने के अनुसार ना होने के कारण। तो ये एक महत्वपूर्ण बात है। दूसरी बात, डिस्काउंट को यानी कि बट्टे को यहाँ पर ध्यान में रखना है कि खरीदते समय अगर किसी प्रकार का कोई बट्टा प्राप्त हुआ था तो लौटाते समय भी वापस हमको यहाँ पर बट्टा यहाँ पे डिडक्ट करना है। एक नई बात हमको यहाँ पर और देखने को मिलेगी कि कई बार जो बारदाना है, बोरा है या जो पैकिंग मटेरियल है, सिर्फ उनको वापस किया जाता है। तो वहाँ पर फिर हम जो भी उनका पैकिंग मटेरियल है या बोरा है, केवल उसकी जो वापसी की जो अमाउंट होती है फिर उसको हम डायरेक्ट अमाउंट कॉलम में लिखते हैं और उसका जो विवरण होता है वो हम विवरण कॉलम में लिखते हैं। तो आइए किस प्रकार ये क्रय वापसी पुस्तक बनाई जाती है उस पर एक नज़र डालें।
क्रय वापसी खाते का प्रारूप हम यहाँ पर देख रहे हैं। जिस प्रकार हम क्रय खाता बनाते हैं, जिस प्रकार हम क्रय बही बनाते हैं, विक्रय बही बनाते हैं, ठीक उसी प्रकार क्रय वापसी बही भी बनती है। यहाँ पर एक कॉलम जो है वो डेबिट नोट का जुड़ जाता है, क्योंकि हमने देखा कि क्रय वापसी की दशा में जब हम किसी को माल वापस करते हैं तो वहाँ पर नंबर हमको लिखना होता है डेबिट नोट का, क्यों लौटाया है उसने, क्या कारण से लौटाया है, कितना माल भेजा था, ये सारी चीजें हमने देखा कि डेबिट नोट में हम लिखते हैं। तो यहाँ हमारा जो पहला कॉलम होता है वो डेट का होता है, दूसरा पर्टिकुलर यानी कि विवरण का होता है, फिर हम डेबिट नोट लिखते हैं, फिर एलएफ लिखते हैं और फिर ठीक उसी तरह अमाउंट और नेट अमाउंट लिखते हैं। यहाँ पर हमको ध्यान रखना है कि क्रय करते समय अगर किसी प्रकार का बट्टा मिला था तो क्रय वापसी की कंडीशन में हम बट्टे को यहाँ पर माइनस करेंगे अमाउंट कॉलम में लिखकर और फिर नेट अमाउंट जो आएगी वो हम नेट अमाउंट कॉलम में ट्रांसफर करेंगे।
नाम की चिट्ठी यानी कि डेबिट नोट के बारे में अगर हम कुछ जानें, वास्तव में जब कोई व्यापारी माल वापस करता है तो वो एक नोट लिख के भेजता है जिसके अंतर्गत वो सारे डिटेल्स लिखे होते हैं कि उसने कितना माल वापस किया, कब वापस किया, बीजक संख्या उसकी क्या थी, किस कारण से उसने माल वापस किया, इस तरह के वो विवरण लिखकर भेजता है जिसे हम डेबिट नोट या नाम की चिट्ठी कहते हैं और फिर उसके आधार पर हम बही का निर्माण करते हैं।
अब हम एक नजर डालें कि क्रय वापसी बहियों में जब हमने लेखा किया तो उसकी विधियां क्या-क्या हो सकती है। एक तो संक्षिप्त विधि हो सकती है और एक विस्तृत विधि, यानी कि जैसे कि अभी हमने देखा कि कई बार हम पूरा का पूरा बुक का जो रहता था क्वेश्चन उसको पूरा का पूरा हम यहाँ पर कॉपी कर देते थे, तो वो जो है वो विस्तृत विधि है। और कई बार हम शॉर्ट में अपने हिसाब से थोड़ा सा शॉर्ट करके लिख देते हैं तो वो संक्षिप्त विधि है। और फिर भी व्यवहारिक रूप से ऐसा माना जाता है कि अगर विस्तृत रूप से सारी डिटेल्स लिख दी जाए तो ज़्यादा सही रहता है। अब ये तो बात कही हमने क्रय वापसी बही की। यहाँ पर जब हम क्रय वापसी बही बनाते हैं तो जैसा हमने क्रय बही विक्रय बही के साथ क्रय खाता और विक्रय खाते में खतौनी की बात कही, बिल्कुल इसी तरह यहाँ पर हम क्रय वापसी बही के साथ साथ क्रय वापसी खाते की भी अगर बात करें तो ये जो खाता है ये दो प्रकार से बनाया जा सकता है। इसके अंतर्गत एक तो हम विक्रय वापसी खाता बनाएंगे और दूसरा उस विक्रेता का बनाएंगे हम खाता जिसने हम हमको माल लौटाया है। जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं कि मोहन ब्रदर्स को माल वापस किया, तो एक तो हमने यहाँ पर क्रय वापसी की तो हम क्रय वापसी खाता बनाएंगे, और दूसरा किसे वापस किया, दूसरा पक्षकार है मोहन ब्रदर्स, तो हम मोहन ब्रदर्स यानी कि हमारा जो विक्रेता था हम उसका एक खाता यहाँ बनाएंगे। तो आइए इससे संबंधित कुछ उदाहरण देखें।
निम्नलिखित लेन देन को राम प्रसाद एंड सन्स के क्रय क्रय वापसी बही में लिखिए तथा खातों में प्रविष्टि कीजिए। 2005 जनवरी 1 हीरा एंड कंपनी को मार्ग के क्षतिग्रस्त हो जाने से माल वापस हीरा एंड कंपनी को मार्ग में क्षतिग्रस्त हो जाने से माल वापस किया। 4 जनवरी मदन का माल नमूने के अनुसार न होने के कारण वापस किया। 8 जनवरी राधेश्याम को खाली बॉक्स वापस किया। यह अमाउंट है 1 जनवरी की सौ रुपए, चार जनवरी के लिए 150 और 8 जनवरी के लिए दस रुपए। 8 जनवरी को जबकि राधेश्याम को खाली बॉक्स वापस किया गया है तो इस पर 10 प्रतिशत बट्टा दिया गया पूरे बीजक मूल्य पर, जो कि आठ सौ रुपए था। यहाँ सबसे पहले हमको क्रय वापसी बही बनानी है और उसके बाद फिर हम इसकी खतौनी करेंगे। तो सबसे पहले क्रय वापसी बही बनाते समय हम लिखेंगे इसमें जिन जिन लोगों से हमको, जिन जिन लोगों को हमको माल को वापस करना है उसको हम लाइन से लिखते जाएंगे, उनके बीजक की संख्या डालेंगे और डेट डालना है, ये हमको विशेष रूप से ध्यान रखना है। और एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह भी रहेगी कि किस कारण से माल हमने वापस किया है, ये भी हमको ब्रैकेट में वहां पर जरूर लिखना है।
तो सबसे पहले यहाँ हम एंट्री करेंगे हरी एंड कंपनी को माल वापस किया और ब्रैकेट में लिखेंगे मार्ग में क्षतिग्रस्त हो जाने के कारण। इसकी बीजक संख्या एक लिखेंगे हम और राशि जो है वो शुद्ध राशि में हम डायरेक्ट लिखेंगे, इसलिए क्योंकि यहाँ पर किसी प्रकार का कोई बट्टा नहीं है तो डायरेक्ट हम इसको शुद्ध राशि यानी नेट अमाउंट कॉलम में हंड्रेड रुपीज लिख देंगे। चार जनवरी को मदन एंड कंपनी को वापस किया तो उसकी एंट्री हम करेंगे और इसमें हम कारण लिखेंगे नमूने के अनुसार माल ना होने के कारण। इसकी बीजक संख्या हम दो डालेंगे और एक सौ पचास रुपए का माल है तो एक सौ पचास रुपए को डायरेक्ट हम नेट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे क्योंकि इसमें भी किसी प्रकार का कोई बट्टा नहीं है। आठ जनवरी को हम एंट्री करेंगे, राधे श्याम को माल वापस किया, खाली बॉक्स था एक और दस रुपए का और यहाँ पर जो अस्सी रुपए के बीजक मूल्य का माल था उस पर केवल कटौती की राशि को हमको यहाँ पर लिखना है। तो आठ सौ रुपए के माल पर दस प्रतिशत की कटौती यहाँ पर दी गई है तो आठ सौ का दस प्रतिशत निकाल के हम केवल अस्सी रुपए से हम इसकी एंट्री यहाँ पर करेंगे और नब्बे रुपए इसकी टोटल राशि हो जाती है जिसको हम नेट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे। अब यहाँ पर जब हम नेट अमाउंट कॉलम का टोटल करेंगे तो तीन सौ चालीस रुपए इसका टोटल आता है और इस प्रकार हम इसको यहाँ पे क्लोज कर देंगे। अब क्योंकि हमको खतौनी करने भी बोला है, लेजर बनाने भी बोला है, तो अलग-अलग जो जितने भी पार्टीज हैं, जो पक्षकार हैं, व्यापारी हैं, उनका हम अलग-अलग यहाँ पर एक खाता बही बनाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बनाएंगे राम प्रसाद एंड सन्स की क्रय वापसी बही। और क्योंकि जब हम राम प्रसाद एंड सन्स को माल वापस करेंगे तो यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी क्रय वापसी खाता डेबिट राम प्रसाद एंड सन्स से। तो क्योंकि राम प्रसाद एंड सन्स से है यानी कि क्रेडिट है तो इनका खाता क्रेडिट हो रहा है, इसलिए इनके खाते के क्रेडिट साइड में हम लिखेंगे क्रय वापसी खाता को। और टोटल जो इनकी अमाउंट आई है, क्योंकि ये पूरा का पूरा जो है वो राम प्रसाद के द्वारा ही खरीदा गया है, पूरी की पूरी एंट्री उन्हीं के द्वारा क्रय वापसी की है, तो टोटल जो अमाउंट हमारी क्रय वापसी बही की आई है तीन सौ चालीस रुपए, वो हम यहाँ पर लिखेंगे और फिर इसको क्लोज कर देंगे। अब वो तीनों पक्षकार जिनसे कि राम प्रसाद ने माल खरीदा था और उनको वापस कर रहे हैं, उसकी एंट्री हम यहाँ पर करेंगे। तो हमारी पहली, जो हमारा पहला पक्षकार है वो है मेसर्स हरी एंड कंपनी, और जब हम इनको माल वापस करेंगे तो यहाँ पर जो मेसर्स हरी एंड कंपनी है उनको माल वापस मिलेगा, तो जनरल एंट्री जो होगी वो हो जाएगी मेसर्स हरी एंड कंपनी का खाता डेबिट क्रय वापसी खाता से।
तो इस प्रकार हम मेसर्स हरी एंड कंपनी के खाते के डेबिट साइड में लिखेंगे क्रय वापसी खाता से और सौ रुपए उसकी अमाउंट थी जिसको हम यहाँ लिखेंगे और क्लोज कर देंगे। उसके बाद मदन एंड कंपनी से हमने माल खरीदा था, उसको हम वापस कर रहे हैं। तो मदन एंड कंपनी को जब हम माल वापस करेंगे तो, तो यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी मदन एंड कंपनी डेबिट क्रय वापसी खाता से। तो मदन एंड कंपनी के खाते के डेबिट साइड में हम यहाँ पर क्रय वापसी खाता से लिखेंगे और इसको यहाँ पे क्लोज कर देंगे। तीसरा यहाँ पर राधे श्याम को हमने से हमने माल खरीदा था तो अब यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री होगी राधे श्याम का खाता डेबिट क्रय वापसी खाता से। तो राधे श्याम के खाते के डेबिट साइड में हम लिखेंगे क्रय वापसी खाता से और नब्बे रुपए से हम इसकी एंट्री करेंगे और क्लोज कर देंगे। निम्न लेन देनों की सहायता से क्रय वापसी पुस्तक बनाइए। वर्ष 2016 जनवरी 5 मैसर्स कार्तिक ट्रेडर्स को बारह सौ रुपए मूल्य का माल वापस किया। 10 जनवरी साहिल प्राइवेट लिमिटेड को पच्चीस सौ रुपए मूल्य का माल वापस किया। 17 जनवरी मैसर्स कोहिनूर ट्रेडर्स को सूची मूल्य दो हजार रुपए घटाकर 10 प्रतिशत व्यापारिक छूट मूल्य का माल वापस किया। 28 जनवरी मैसर्स होंडा ट्रेडर्स को 550 रुपए की बाह्य वापसी हुई। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि हमको क्रय वापसी बनाना है और यहाँ पर जो पॉइंट्स दिए गए हैं सब में माल को वापस किया गया है। हमने जो माल खरीदा था अब हम उसको वापस कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्रय वापसी बही का निर्माण करेंगे और सबसे पहले कॉलम में हम डेट लिखेंगे, फिर विवरण लिखेंगे और फिर जो डेबिट नोट है वो हम लिखेंगे, एलएफ लिखेंगे, फिर डिटेल लिखेंगे और फिर लास्ट कॉलम में हम अमाउंट लिखेंगे। वर्ष 2016 में हमने देखा कि सबसे पहले हमने 5 जनवरी को कार्तिक ट्रेडर्स को माल वापस किया है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे मेसर्स कार्तिक ट्रेडर्स को माल लौटाया और डिटेल कॉलम में हम लिखेंगे 1200। फिर हम देख रहे हैं प्रश्न में कि 10 जनवरी को माल हमने वापस किया है, तो यहाँ हम लिखेंगे साहिल प्राइवेट लिमिटेड को माल वापस किया और डिटेल कॉलम में हम इसकी अमाउंट लिखेंगे 2500। फिर 17 जनवरी को कोहिनूर ट्रेडर्स को हमने माल वापस किया है, जिसमें लिस्ट प्राइस पे कुछ ट्रेड डिस्काउंट भी है, तो उसको हम यहाँ पे लिखेंगे। तो कोहिनूर ट्रेडर्स को हमने जो माल वापस किया वो 2000 का था और उस पर 10% ट्रेड डिस्काउंट भी था, तो डिटेल कॉलम में हम 2000 लिखेंगे और 200 यानी कि 2000 का 10% जो 200 ट्रेड डिस्काउंट आता है उसकी एंट्री हम करेंगे और नेट अमाउंट जो 1800 है उसको हम बाहर लिखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि परचेस रिटर्न अकाउंट का जो टोटल है वो हो जाता है twelve hundred, two thousand five hundred, eighteen hundred और 550।
यहाँ पर 28 जनवरी को मेसर्स होंडा ट्रेडर्स को भी हमने माल वापस किया है 550 का, इसकी एंट्री भी हम कर लेंगे और उसके बाद हम इसका टोटल करेंगे। तो मंथ एंड में यानी थर्टी फ़र्स्ट जनवरी को जो परचेस रिटर्न अकाउंट का टोटल आता है वो आएगा सिक्स थाउज़ेंड फिफ्टी रुपीज। निम्नलिखित लेन देनों को मल्होत्रा एंड कंपनी भिवानी की क्रय पुस्तक में लिखिए। 2016 4 अगस्त सरस्वती हाउस को 25 कुर्सियाँ दर 180 रुपए प्रति कुर्सी निर्धारित किस्म के अनुसार न होने के कारण वापस की। व्यापारिक छूट 10 प्रतिशत थी। 12 अगस्त नवनीत इंटरप्राइजेस करनाल को एक मेज पॉलिश न होने के कारण 800 रुपए तथा 20 कुर्सियाँ दर 190 रुपए प्रति कुर्सी की दर से वापस की। 20 अगस्त को यादव एंड कंपनी रिवाड़ी की नमूने के अनुसार न होने के कारण माल वापस किया। 20 कुर्सियाँ दर 200 रुपए प्रति कुर्सी, दो ड्रेसिंग टेबल दर 1500 रुपए प्रति। 28 अगस्त बीजक अशुद्धि के कारण नवनीत इंटरप्राइजेस करनाल से 620 रुपए का भत्ता मिला। अब यहाँ पर क्योंकि हमको सिर्फ़ क्रय वापसी बही बनानी है और हमने पहले भी देखा है वीडियो में कि जब भी हम क्रय वापसी या विक्रय वापसी से संबंधित बही बनाते हैं तो वहाँ पर हमको क्रय विक्रय वापसी का एक विवरण तो लिखना है। साथ ही साथ अगर प्रश्न में दिया गया है कारण क्या है क्रय वापसी का, विक्रय वापसी का, तो उस कारण का उल्लेख हमको उस विवरण के साथ साथ ज़रूर करना है। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं क्रय वापसी बही और सबसे पहले हम अगस्त 4 2016 की प्रविष्टि करेंगे और पूरा विवरण यहाँ पर हम डिटेल में लिखेंगे। मेसर्स सरस्वती हाउस को वापस किया। 20 कुर्सियाँ दर 180 रुपए प्रति कुर्सी की दर से, तो ये 4500 इसकी अमाउंट आ जाएगी। अमाउंट कॉलम में हम लिखेंगे क्योंकि इसमें ट्रेड डिस्काउंट भी है। और अब हम इसमें माइनस कर देंगे ट्रेड डिस्काउंट 10 परसेंट चार सौ पचास रुपए। और अब जो टोटल अमाउंट आएगी उसको हमको टोटल कॉलम या जिसे हम नेट अमाउंट कॉलम भी कहते हैं, उसमें हम माइनस करने के बाद 4050 इसके अमाउंट लिखेंगे। 12 अगस्त को मेसर्स नवनीत इंटरप्राइजेस को हमने वापस किया है, तो यहाँ पर 12 अगस्त को हम एंट्री करेंगे, मेसर्स नवनीत इंटरप्राइजेस को वापस किए। डाइनिंग टेबल और एक डाइनिंग टेबल जो कि आठ सौ रुपए का था और दूसरा
और फिर हम इसमें इसका कारण भी लिखेंगे इस पॉइंट में, और कारण दिया हुआ है कि कुर्सी निर्धारित किस्म के अनुसार नहीं थी, और इसको ब्रैकेट में हम इस तरह से इसका कारण लिख देंगे क्योंकि कुर्सियाँ निर्धारित किस्म जो उन्होंने चयन की थी क्रेता ने उसके अनुसार नहीं थी, इसलिए वापस कर दी गई। फिर 12 अगस्त को नवनीत इंटरप्राइजेस को वापस किया गया, तो इसकी प्रविष्टि हम यहाँ पर करेंगे, मेसर्स नवनीत इंटरप्राइजेस को वापस किया। क्या क्या वापस किया है? एक डाइनिंग टेबल जो कि आठ सौ रुपए का है, इसे हम अमाउंट कॉलम में लिखेंगे 800 से, और 20 कुर्सियां दर एक सौ नब्बे रुपए प्रति कुर्सी की दर से, तो तीन हजार आठ सौ रुपए इसकी हम प्रविष्टि यहाँ पर कर लेंगे। कारण यहाँ पर दिया हुआ है मेज पॉलिश न होने के कारण वापस कर दिया गया। तो 800 का टेबल था और कुर्सियां 3800 की, तो टोटल इसकी अमाउंट हो जाएगी, total amount net amount column में चार हजार छह सौ रुपये, फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से इसकी एंट्री करेंगे हम। फिर 20 अगस्त को हम इसकी प्रविष्टि करेंगे, Messrs Yadav and company limited को वा, माल वापस किया, 20 कुर्सियां दर दो सौ रुपये प्रति कुर्सी की दर से, और ये हो जाएगा अमाउंट में 4000, और दो ड्रेसिंग टेबल दर पंद्रह सौ रुपये प्रति की दर से, ये टोटल अमाउंट कॉलम में हो जाएगा 3000, तो ये टोटल हो जाएगा 7000। और यहाँ पर आ, क्योंकि आ, कारण दिया गया है तो यहाँ ब्रैकेट में लिख देंगे नमूने के अनुसार माल ना होने के कारण। फिर 28 अगस्त को नवनीत इंटरप्राइजेस को फिर से माल वापस किया गया है, तो इसकी प्रविष्टि हम यहाँ पर कर लेंगे, मेसर्स नवनीत इंटरप्राइजेस को माल वापस किया, और कितने का माल था ये, छह सौ, छह सौ बीस रुपए का भत्ता मिला है इसमें, तो छह सौ बीस रुपए इसको हम डायरेक्ट टोटल अमाउंट कॉलम में लिख देंगे, और कारण हम यहाँ पर ब्रैकेट में लिख देंगे बीजक अशुद्धि के कारण। अब टोटल अमाउंट कॉलम में हमने जितनी भी प्रविष्टियां की थी उसको हम लिख चुके हैं, तो इसका हम टोटल करके बंद कर देंगे, तो 16,270 इसका टोटल आ रहा है, और इसके साथ ही अकाउंट ये जो सहायक बही है इसको हम बंद कर देंगे।
अब बिल्कुल यही प्रोसेस उस समय लागू होगा जबकि हम विक्रय वापसी बही का निर्माण करेंगे। सेम यही फॉर्मेट होगा। यहाँ हम क्रय वापसी की प्रविष्टि कर रहे थे कारण सहित, अब हम विक्रय वापसी की प्रविष्टि करेंगे। यहाँ पर हमको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि कारण भी हमको यहाँ पर लिखना है। अगर हम बात करें कि विक्रय वापसी के लिए कौन-कौन सी विधियां रखी जाए, तो यहाँ पर भी वही दो विधि आती है, एक पूर्ण विवरण और दूसरी संक्षिप्त। पूर्ण विवरण यानी कि जैसे प्रश्न में दिया गया है वैसे का वैसा आप कॉपी कर दे पूरा का पूरा, तो पूर्ण विवरण से हो जाएगा। संक्षिप्त यानी कि उसको आप सारांश में शॉर्ट करके लिख दे तो वो संक्षिप्त विधि आ जाएगी।
दूसरी बात यहाँ पर ये ध्यान रखना है, जैसे कि बाकी खातों में हमने देखा कि कारण क्या है उसके बारे में हमको यहाँ पर विस्तृत ब्यौरा देना है। और साथ में अगर हम बात करें खतौनी की, तो यहाँ पर हम जो खतौनी करेंगे वो भी दो तरह के खाते होंगे। एक तो होगा यहाँ पर विक्रय वापसी खाता और दूसरा होगा क्रेता का खाता, यानी जिससे हमने माल खरीदा था। एक उदाहरण के तौर पर हम यहाँ देख सकते हैं, सोहन से माल वापस आया, यानी कि हमने सोहन को माल बेचा था, अब वो वापस कर रहा है। तो एक तो हम विक्रय वापसी खाता बनाएंगे और दूसरा हम सोहन का खाता बनाएंगे। तो आइए विक्रय बही के साथ साथ विक्रय खाते में खतौनी पर आधारित कुछ प्रश्नों पर एक नज़र डालें।
ए की बिक्री वापसी बही में निम्नांकित सौदों का लेखा कीजिए एवं जनरल प्रविष्टि कीजिए। 2012 5 जुलाई, बाबूलाल ने 10 पंखे दर सौ रुपए प्रति पंखा लौटाया। 5 जुलाई, रमेश ने 20 हीटर दर 50 रुपए प्रति हीटर लौटाया। 25 जुलाई, दिनेश ने 20 पंखे दर सौ रुपए प्रति पंखा लौटाया। 30 जुलाई, राजेश ने 10 हीटर दर सौ रुपए प्रति हीटर लौटाया। अब क्योंकि यहाँ पर हमको इसकी प्रविष्टि बही में भी करनी है और साथ में इसकी जनरल प्रविष्टि भी करनी है, तो सबसे पहले हम विक्रय वापसी बही बनाएंगे। मिस्टर ए के लिए विक्रय वापसी बही जब हम बनाएंगे तो क्योंकि यहाँ पर किसी प्रकार के किस, कोई बट्टे की एंट्री नहीं दी गई है, तो डायरेक्ट इसकी जो अमाउंट आएगी उसको हम नेट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे और स्टेप बाय स्टेप हम इसकी प्रविष्टि पर्टिकुलर कॉलम में यानी विवरण कॉलम में करते जाएंगे। तो सबसे पहले 2012 5 जुलाई, यहाँ हम लिखेंगे बाबूलाल ने लौटाए और उसके नीचे हम लिखेंगे 10 पंखा दर सौ रुपए प्रति पंखे की दर से, यानी 100 गुणित 10 और एक हजार रुपए आएगा, जिसको हम डायरेक्ट नेट अमाउंट कॉलम में लिख देंगे। 10 जुलाई को रमेश ने माल लौटाया है, तो यहाँ हम इसकी डिटेल में हम लिखेंगे कि रमेश ने लौटाया और उसके नीचे फिर हम लिखेंगे 20 हीटर दर 50 रुपए प्रति हीटर की दर से, तो 20 गुणित 50 एक हजार रुपए लिखेंगे और इस एक हजार रुपए को डायरेक्ट नेट अमाउंट कॉलम में लिख देंगे क्योंकि इसमें भी किसी प्रकार का कोई बट्टा नहीं है। अब 25 जुलाई को दिनेश ने लौटाया है, तो इसकी भी प्रविष्टि हम यहाँ पर करेंगे। दिनेश ने लौटाया 20 पंखा दर सौ रुपए प्रति पंखे की दर से, तो 20 गुणित 100 यानी कि 2000 से इसकी एंट्री हम नेट अमाउंट कॉलम में करेंगे। और 30 जुलाई को राजेश ने लौटाया 10 हीटर दर सौ रुपए प्रति हीटर की दर से, तो 10 गुणित 100 एक हजार और इस एक हजार रुपए के अमाउंट को डायरेक्ट हम नेट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर किसी भी डेट में कहीं पे भी बट्टा नहीं दिया गया है, तो डायरेक्ट हमने अमाउंट की पोस्टिंग नेट अमाउंट कॉलम में की और पांच हजार रुपए से हम इसको क्लोज कर देंगे।
अब क्योंकि हमको यहाँ पर जनरल एंट्री भी करनी है तो सबसे पहले जबकि बाबूलाल ने माल वापस किया तो उन्होंने वो माल वापस किया जो हमने उनको कभी बेचा था, यानी कि ये विक्रय वापसी है। और विक्रय वापसी की कंडीशन में क्योंकि माल हमारे पास आता है वापस तो यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री होगी विक्रय वापसी खाता डेबिट बाबूलाल से, और एक हज़ार से हम इसकी एंट्री करेंगे और बंद कर देंगे। दूसरा 10 जुलाई को हम यहाँ पर देख रहे हैं कि रमेश ने लौटाया मतलब रमेश को हमने माल बेचा था, अब वो हमको लौटा रहा है। अब जब रमेश हमको माल लौटाएगा तो माल हमारे पास आएगा। तो यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री होगी विक्रय वापसी खाता डेबिट रमेश के खाता से, और एक हज़ार रुपए से हम इसकी एंट्री करेंगे। तीसरी एंट्री में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर दिनेश ने माल लौटाया है तो सेम एंट्री यहाँ पर होगी विक्रय वापसी खाता डेबिट दिनेश के खाता से। और 30 जुलाई को इसकी एंट्री होगी विक्रय वापसी खाता डेबिट राजेश के खाता से एक हज़ार रुपए से इसकी एंट्री होगी। और जब हम इसके डेबिट और क्रेडिट कॉलम का टोटल करेंगे तो पाँच हज़ार रुपए से ये दोनों बंद हो जाएँगे।